Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे अपनी paintings mughal school की और deccan school की। इससे पहले हम origin and development discuss कर चुके हैं अपना mughal school of art का, और rajasthani और pahari school हम अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम करेंगे paintings. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। मैं आपको पहले बताती हूँ हर बार की तरह कि क्या क्या आपको मेंशन करना होता है। स्टार्टिंग में आपको सबसे ऊपर मेंशन करना होता है पेंटिंग का नेम, उसके बाद आपको लिखना होता है आर्टिस्ट। ये हर पेंटिंग के अलग अलग होते हैं। पीरियड लिखना होता है आपको। अब बहुत से बच्चों को अलग अलग टाइम पीरियड याद नहीं रहता, तो आप mughal school के लिए सिंपली हर पेंटिंग में mughal के लिए भी और deccan के लिए भी 15 टू 18 एडी सेंचुरी लिख सकते हैं उसका time period. Medium water colour on paper, courtesy National Museum New Delhi. Courtesy मतलब उसे कहाँ रखा गया है इस टाइम पे, तो वो है नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली। सिर्फ mughal school की दो paintings ऐसी है जिसमें ये वाली कर्टेसी आप यूज नहीं करते, वो paintings भी मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूंगी। नहीं तो आपका mughal और deccan, rajasthani, pahari सभी paintings में यही कर्टेसी आपकी यूज होती है। इसके बाद आपको लिखना होता है डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन हम अभी एक एक पेंटिंग का डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली पेंटिंग है हमारी कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना। इसके आर्टिस्ट हैं आपके मिस्किन। आपको आर्टिस्ट के नेम की स्पेलिंग अच्छे से याद रखनी है, M I S के I N. अब हम डिस्कस करते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। हमने जब rajasthani school पढ़ा था तब भी मैंने आपको बताया था, अच्छे से आपको समझाया था कि अगर कोई भी पेंटिंग आपको कृष्णा वाली मिल रही है तो कुछ ऐसी लाइंस होती हैं जो आप कृष्णा वाली किसी भी पेंटिंग में अच्छे से लिख सकते हो। उन लाइंस को भी अभी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम अपनी इस पेंटिंग को देखते हैं। In this vertical painting Krishna was shown lifting Mount Govardhan on the little finger of his left hand. आपको ये पता ही होगा ये इंसिडेंट। इसमें क्या कृष्ण जी ने अपनी लेफ्ट मतलब एक लिटिल फिंगर से लेफ्ट हैंड की माउंट गोवर्धन, गोवर्धन पर्वत को पकड़ा हुआ है। A big multicolored mountain with deer, monkeys, trees, shrubs and grasses has been painted. और जो कृष्ण जी के ऊपर जो माउंटेन पेंट किया गया है वो क्या है, एक मल्टी कलर्ड माउंटेन है, बहुत ज्यादा कलरफुल माउंटेन है, आप पिक्चर में देख भी सकते हैं। उसके ऊपर डियर, मोंकीज मतलब अलग अलग एनिमल्स दिखाए गए हैं, बहुत सारी ट्रीज, श्रब्स दिखाई गई हैं और ग्रासेस भी पेंट की गई हैं। Under the mountain all the Brijwasi, Brijwasi मतलब people of Brij, have gathered with their cattle to save their life from the anger of God Indra. मतलब माउंटेन के नीचे कौन खड़े हैं, ब्रिज के लोग खड़े हैं जो अपनी जान बचाना चाहते हैं इंद्र देवता के क्रोध से। इंद्र देवता गुस्सा होकर बारिश कर रहे हैं तो उनका सब कुछ बहुत ज्यादा बारिश हो रही है वहां पे, तो वो बचने के लिए अपने आप को और अपने कैटल्स को, अपने जो भी उनके पास जानवर हैं उन्हें ब्रिज मतलब उसके नीचे माउंट गोवर्धना के नीचे लेके खड़े हैं। आगे देखते हैं, on the top sky shown of blue colour. ऊपर जो आसमान दिखाया गया वो बहुत ज्यादा डार्क ब्लू कलर का दिखाया गया है।
Lord Krishna is painted in large size. अब ये कुछ ऐसी लाइंस हैं जो आप ऑलमोस्ट हर पेंटिंग में जिसमें कृष्णा आया हुआ है उसमें आप लिख सकते हो, क्योंकि आप लिख सकते हो कि कृष्णा की बॉडी का कलर ब्लू दिखाया गया है, मोर का पंख लगा रखा है उन्होंने, बहुत सुंदर सा मुकुट पहन रखा है उन्होंने, उनकी ज्वेलरी लिख सकते हो आप कि बहुत सुंदर है, एक माला पहन रखी है उन्होंने। तो ये सारी कुछ लाइन्स है जो आप कृष्णा वाले में लिख सकते हो। तो ये हमें लिखना है Lord Krishna is painted in large size. आप इस पेंटिंग में देख सकते हो लॉर्ड कृष्णा का साइज लार्ज दिखाया गया है। Krishna is dressed in Pitambar with a large garland of white flowers. तो यही लिखा हुआ है कि कृष्णा ने पीताम्बर पहन रखा है, पीताम्बर मतलब पीले कलर के कपड़े, with a large garland of white flowers, और बहुत मतलब बहुत बड़ी माला पाई हुई है व्हाइट फूलों की। Mostly faces are in profile. Profile का मतलब हमें पता है कि mughal और Rajasthani school में ज्यादातर फेसेस प्रोफाइल में होते हैं। प्रोफाइल मतलब एक चश्मा, उनकी एक ही आई दिख रही होती है, हाफ फेस दिख रहा होता है। Red blue green yellow colour combination is use. ये भी आप ऑलमोस्ट जो भी पेंटिंग आपको कलरफुल लग रही है, आपको ज्यादा कलर्स याद करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ एक यही लाइन लिख सकते हो कि red green red green blue yellow colour combination is use. This painting is very beautiful. ये लाइन आपको हर पेंटिंग के आखिरी में लिखनी है। तो ये पेंटिंग होगी हमारी कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना की। आप तीन लाइनें तो ऐसी होती हैं जो आप किसी पेंटिंग में लिख सकते हो, ये कलर वाली लाइन, ये painting, this painting is very beautiful, और आप ग्रीनरी के बारे में भी लिख सकते हो कि ग्रीनरी शो की गई है इस पेंटिंग में। अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग जो कि है फैल्कन ऑन बर्ड रेस्ट। इसका मतलब क्या है, एक बर्ड रेस्ट के ऊपर कौन बैठा हुआ है, फैल्कन बैठा हुआ है। इस पेंटिंग को पेंट किया था किसने, उस्ताद मंसूर ने। और इस पेंटिंग के आपको कर्टेसी भी अच्छे से याद रखनी है, मैं आपके लिए मार्क कर देती हूँ, इसकी कर्टेसी भी आपको अच्छे से मार्क करनी है। इसकी कर्टेसी है Maharaja Sawai Man Singh museum, city palace, Jaipur. इसकी स्पेलिंग भी आप अच्छे से देख लीजिए, Maharaja Sawai Man Singh museum, city palace, Jaipur. अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। This famous painting is painted by Ustad Mansur during Jahangir reign. अब जब हमने origin एंड डेवलपमेंट पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि जहांगीर को बहुत सारे पक्षियों की फोटो, मतलब उसका बहुत ज्यादा शौक था, पक्षियों का उनको बहुत ज्यादा शौक था। तो जब एक बार मैं आपको इंसिडेंट बताती हूँ, जहांगीर का एक फैल्कन था, उसको एक कैट आई थी और वो आके खा गई थी। तो जहांगीर इससे बहुत ज्यादा उदास हुए थे, इसलिए उस्ताद मंसूर जी ने उनके लिए एक उनके फैल्कन की पेंटिंग पेंट की थी। तो उस पेंटिंग का ये, ये वही पेंटिंग है, उसके बारे में ही पढ़ रहे हैं। तो यही लिखा हुआ है, this famous painting is painted by Ustad Mansur during Jahangir reign. In this painting a falcon is sitting on a cushion bird rest. इस पेंटिंग में क्या दिखाया गया है कि एक फैल्कन है वो बैठा हुआ है किसके ऊपर, कुशन बर्ड रेस्ट, कुशन वाली बर्ड रेस्ट के ऊपर। अब calligraphy is done on the bird rest. आप पेंटिंग में अच्छे से देख सकते हैं कि कुछ लिखा हुआ है बर्ड रेस्ट के ऊपर। The cruel eye of falcon can be seen in this painting. इस पेंटिंग में जो फैल्कन की आई है वो बहुत ज्यादा क्रूअल दिखाई गई है कि वो गुस्से से जैसे देखता है। Yellow background is shown, painting का बैकग्राउंड येलो है। Falcon is painted in white with brown details on its folded wings. मतलब फैल्कन को व्हाइट कलर का फैल्कन बना हुआ है और जो उसके फोल्डेड विंग्स है उसके ऊपर क्या है, ब्राउन कलर की डिटेल्स दी हुई है।
Sharp beak is painted in light brown colour. आप देख सकते हो जो उसकी बीक है उसको कौन सा कलर है, लाइट ब्राउन कलर है। अब आगे देखते हैं, थ्री वर्ड जहांगीर पातशाह एट द टॉप, ये मेन पैराग्राफ है आपका इस पेंटिंग का। तीन वर्ड्स लिखे गए हैं इस पेंटिंग में। सबसे ऊपर लिखा हुआ है जहांगीर पातशाह एट द टॉप, बहरी नियर द फैल्कन, मतलब जो फैल्कन बना हुआ है उसके साइड में ही लिखा हुआ है बहरी, और उत्तम at the bottom are written. ये तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं। अब इनका मतलब देखते हैं। जहांगीर पातशाह तो हमें पता है। आगे देखते हैं बहरी मीन्स फैल्कन, बहरी का मतलब क्या होता है, फैल्कन ही होता है। और उत्तम का मतलब होता है एक्सीलेंट, कोई भी चीज बहुत ज्यादा सुंदर होती है तो उसे कह देते हैं उत्तम। अब आपको लास्ट में यही लिखना है, this painting is very beautiful. यहाँ हम अपना मैक्सिमम कंटेंट डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपका क्वेश्चन टू या थ्री मार्क्स का है तो आप अपने अकॉर्डिंग कंटेंट को छोटा भी कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग जो कि है कबीर एंड रायदास। इसके आर्टिस्ट है आपके उस्ताद फकीरुल्लाह खान। स्पेलिंग देख लीजिए, F A Q U I R U double L A H K H A N. अब आगे देखते हैं इनके डिस्क्रिप्शन को। This painting shows two prominent sant of their time, Kabir and Raidas. इस पेंटिंग में क्या दो संत दिखाए गए हैं, आप देख सकते हैं पेंटिंग को भी, कबीर और Raidas. This horizontal painting of Sant Kabir shows him weaving a garment on his loom. इस हॉरिजॉन्टल पेंटिंग संत कबीर की ये जो हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है इसमें दिखाया गया है कि संत कबीर जो है वो एक गारमेंट को वीव कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, गारमेंट को वीव कर रहे हैं on his loom in a meditating mood. और वो कौन से मूड में है, मेडिटेटिंग मूड में है। अब आगे देखते हैं, the other sant Raidas sitting close to him. जो दूसरे संत दिखाए गए हैं वो उनका नाम क्या है, रायदास, वो उनके पास ही बैठे हुए हैं और वो भी सेम मूड में, मतलब वो भी मेडिटेशन कर रहे हैं। Both are on the, both are meditating on a same religious topic. यही हमने अभी भी पढ़ा। The painting bring simple and peaceful Indian village life. इस पेंटिंग को देख के ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा सिंपल है, पीसफुल और इंडियन विलेज लाइफ को शो कर रही है। वेयर वर्क इज वर्शिप, जहाँ पे काम ही पूजा है। Brown colour is use in the painting. आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट पूरी पेंटिंग ब्राउन कलर की ही दिखाई गई है। Brown of border of the painting is light brown. This painting is very beautiful. तो ये होगी हमारी पेंटिंग कबीर एंड रायदास। अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग। हमारी नेक्स्ट पेंटिंग है बर्थ ऑफ सलीम। ये आपकी मोस्ट बहुत ज्यादा important पेंटिंग है, तो ये इस बार पेपर में आने के भी बहुत ज्यादा चांसेस है। आर्टिस्ट है इसके रामदास। कर्टेसी एक ये वाली पेंटिंग थी और एक वो जो हमने फैल्कन एंड बर्ड रस पढ़ी थी। सिर्फ ये दो ही पेंटिंग है जिसकी कर्टेसी चेंज है, नहीं तो rajasthani, pahari, mughal, deccan सब में courtesy national museum new Delhi आपको लिखनी है। तो कर्टेसी है इसकी Victoria and Albert museum London. ये पेंटिंग कहाँ रखी हुई है, लंदन में। अब हम देखते हैं इसका डिस्क्रिप्शन को। This painting is based upon the birth of Prince Salim. इस पेंटिंग में क्या दिखाया गया है कि प्रिंस सलीम का बर्थ हुआ है, तो उसके, उनके बर्थ पे ये पेंटिंग बनाई गई है। It is a combination of three scenes. आप अगर पेंटिंग को ध्यान से देखें तो इसमें तीन अलग अलग सीन्स दिखाए गए। अब हम पेंटिंग के देखते हैं तीनों सीन्स को। In the upper portion Akbar wife is surrounded by midwives.
मतलब अकबर की जो वाइफ है उसके चारों तरफ बहुत सारी मिडवाइफ्स खड़ी है, मतलब दाइया जो उसकी बच्चे की केयर टेकर होती है वो खड़ी है। The royal heir is being taken care by all of the ladies present. यही मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो रॉयल हायर है उनकी टेक केयर टेक करी जा रही है किसके द्वारा, जो भी लेडीज वहां पे प्रेजेंट है। अब हम देखते हैं बीच वाले कंपार्टमेंट में क्या दिखाया गया, मतलब बीच वाले पार्ट में पेंटिंग के क्या दिखाया गया। The central part is lined by a white wall with which also act as a background for a musician playing instrument. मतलब जो जो बीच वाली पार्ट है उसको कैसे शो किया गया इन्होंने, एक व्हाइट बैकग्राउंड, व्हाइट वॉल दिखाई गई है। बैकग्राउंड में क्या दिखाई गई है, व्हाइट वॉल। आप पेंटिंग को ध्यान से देखो, एक व्हाइट कलर की बड़ी सी वॉल है, तो वही क्या कर रही है, पार्ट कर रही है। ऊपर वाली पेंटिंग को और नीचे वाली पेंटिंग को अलग अलग करके दिखा रही है, ऊपर वाले पार्ट को और नीचे वाले पार्ट को अलग अलग करके दिखा रही है। तो क्या है, एक व्हाइट वॉल है जो किसकी तरह एक्ट कर रही है, बैकग्राउंड की तरह, for a musician playing instrument. और सेकंड कंपार्टमेंट में क्या दिखाया गया, मतलब म्यूजिशियंस दिखाए गए हैं जो कि क्या बजा रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट बजा रहे हैं। अब देखते हैं ऑन द राइट साइड। अब सेकंड पार्ट में अगर आप राइट साइड में देखो थोड़ी सी, a lady attendant passes a tray of sweets to the male servant. एक लेडी दिखाई गई है जो क्या कर रही है, स्वीट्स की ट्रे पास कर रही है मेल सर्वेंट को, ब्रेकिंग द गुड न्यूज। किस लिए, खुशी की, मतलब खुशी की बात है, गुड न्यूज है, तो इसलिए वो क्या कर रही है, स्वीट्स की ट्रे पास कर रही है। थर्ड कंपार्टमेंट में देखते हैं हमें क्या शो किया गया। The lower compartment separated with a brown wall has a crowd of people. मतलब जो सबसे नीचे वाला कंपार्टमेंट है उसमें जो बहुत ज्यादा लोगों का झुंड दिखाया गया है, और कहाँ किससे सेपरेट हो रहा है ये ब्राउन वॉल से। आप पेंटिंग में देखो एक बड़ी सी ब्राउन वॉल दिखाई गई है, तो उससे हमें पता चल रहा है कि ये तीसरा कंपार्टमेंट है। They come to give their blessings to the newborn. जो नया बच्चा पैदा हुआ है वो उसे ब्लेसिंग्स देने के लिए आए हुए हैं। Beautiful colours has been painted in this painting. Painting में कलर्स का बहुत अच्छी तरह से यूज किया गया। आपको पेंटिंग में ज्यादा से ज्यादा पेंटिंग की तारीफ ही करनी है। अब हम देखते हैं अपनी mughal school की लास्ट पेंटिंग जो कि है marriage procession of Dara Shikoh. इसको पेंट किया है हाजी मदानी ने। अब देखते हैं इस पेंटिंग के डिस्क्रिप्शन को। This is a vertical brilliant painting of a marriage procession of Dara Shikoh. इस पेंटिंग में क्या शो किया गया है कि दारा शिकोह है, उनकी मैरिज को शो किया गया है इस पेंटिंग में। और ये पेंटिंग कैसी है, वर्टिकल है। आगे देखते हैं, Dara Shikoh is riding on a decorated horse. आप अगर पेंटिंग में देखो तो बीच में जो दूल्हा है कौन है, दारा शिकोह इज राइडिंग, वो एक बहुत ज्यादा सजे हुए घोड़े पे बैठा हुआ है। While his father is also riding on a decorated horse just behind Dara Shikoh horse. और जो दारा शिकोह के घोड़े के पीछे जो हॉर्स है उसके ऊपर कौन राइड कर रहे हैं, उसके father. While his father is also riding on another decorated horse just behind Dara Shikoh horse. अब आगे देखते हैं, the royal people are also shown riding horses and some are on foot proceeding towards bride house. इसका मतलब जो रॉयल पीपल है वो ज्यादातर किस पे बैठे हैं, घोड़ों पे बैठे हैं, और कुछ लोग जो हैं वो पैदल भी चल रहे हैं और सारे कहाँ पे जा रहे हैं, ब्राइड के घर की तरफ। आगे देखते हैं, the large crowd of people is shown. Painting में बहुत ज्यादा क्राउड शो किया गया। अगर आपसे पूछा जाए, पेंटिंग का डायरेक्ट नाम नहीं आया पेपर में, अगर आपको कहा कि कोई भी क्राउडी पेंटिंग बना तो आप क्या लिख सकते हो कि कौन सी पेंटिंग है, दारा शिकोह की, मतलब marriage procession of Dara Shikoh.
अब most of the figures and faces are एक चश्म। मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था कि mughal school और rajasthani school में ज्यादातर paintings कैसी बनती थी, प्रोफाइल में बनती थी, एक चश्म बनती थी, मतलब उनका हाफ फेस ही दिखता था। अब आगे देखते हैं, cost of painting is 32 lakh. इसका मतलब जब उन्होंने पेंटिंग बनाई थी तब इस पेंटिंग को बनाने के लिए कितना खर्चा आया था, 32 लाख रुपीज इस पेंटिंग का खर्चा आया था। ये आपको अच्छे से याद रखना है। Red blue green yellow colour combination is use, वही लाइन आपको यूज करनी है। Various types of fire crackers can be seen in the background. तो बहुत तरह के फायर क्रैकर्स बैकग्राउंड में दिखते हैं, देख सकते हैं आप पेंटिंग में भी। गोल्डन कलर है has also been used at the important places. आप देखोगे पेंटिंग में बहुत ज्यादा चमक धमक, बहुत ज्यादा गोल्डन कलर यूज किया गया है। तो अगर आपको पेंटिंग के बारे में कुछ भी नहीं आता तो आप एक बार अगर मेरी ये वीडियो देख के पेपर देने जाते हो तो मैं होप करती हूँ आपको सब कुछ अच्छे से याद भी रहेगा और आपके पेपर में फुल नंबर भी आएँगे। तो यही खत्म होती है हमारी mughal school की सभी paintings. तो अब हम देखते हैं अपने deccan school. deccan school की पेंटिंग देखने से पहले हम उसके सब school के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपका 5 मार्क्स में कई बार पूछा जाता है कि सिर्फ आपको नाम बताने होते हैं सब स्कूल्स के। तो नाम देख लेते हैं। पहला सब school है आपका अहमदनगर, दूसरा बीजापुर, तीसरा गोलकोंडा, चौथा हैदराबाद, पांचवा तंजोर। तो ये आपके सारे सब school of deccan school. अब मैं आपको एक चीज बता देती हूँ, आपका ऐसा कोई भी school नहीं है अभी तक, मतलब कोई भी वो नहीं आया deccan, rajasthani, mughal, pahari, कोई भी ऐसा नहीं आया जिसमें आपको आर्टिस्ट का नाम ना पता हो। लेकिन अगर deccan school की आपसे कोई भी पेंटिंग पूछे तो आप लिख सकते हो कि आर्टिस्ट क्या है इसके अननोन है, आर्टिस्ट क्या है इसके अननोन है, इसकी किसी भी पेंटिंग के आर्टिस्ट हमें डिस्क्राइब नहीं किए गए। अब हम देखते हैं अपनी फर्स्ट पेंटिंग deccan school की। इस पेंटिंग का नाम है आपका रागिनी पथ हमसिका। इसका school है आपका अहमदनगर। तो अब आपका आर्टिस्ट तो लिखना नहीं आर्टिस्ट में, लेकिन आपको हेडिंग जरूर लगानी है और सामने लिखना है अननोन। ऐसे school क्या है इसमें अहमदनगर और कर्टेसी, बाकी सब कुछ आपका सेम रहेगा जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। अब हम देख लेते हैं इस पेंटिंग के डिस्क्रिप्शन को। In this painting a lady is sitting in the centre having veena in her hands. आप अगर पेंटिंग को देखो ध्यान से तो आपको पता चलेगा एक लेडी बैठी हुई है बीच में, उन्होंने क्या पकड़ रखा है, वीणा पकड़ रखा है अपने हाथों में। On her both left and right sides one lady is shown. उसके लेफ्ट और साइड पे भी राइट वाली साइड पे भी दोनों तरफ एक एक लेडी शो की गई है। Both are listening to the veena. दोनों क्या कर रही हैं, बीच वाली लेडी वीणा बजा रही है और बाकी दोनों क्या कर रही हैं, उसे सुन रही है। An elephant having his trunk upward is shown. अगर आप पेंटिंग में सबसे नीचे देखो तो एक छोटा सा एलिफेंट शो किया गया है जिसने अपनी ट्रंक को ऊपर उठा रखा है। आगे देखते हैं, red blue green yellow colour combination is shown. Painting में ज्यादातर red blue green yellow colour ही यूज किए गए। लेडीज आर शोन थिन, पतली पतली औरतें दिखाई गई है। एंड आर इन प्रोफाइल, और किसमें है वो प्रोफाइल में, मतलब एक चश्मे। In the centre one blue colour dome can be seen. अगर आप सेंटर में देखो ऊपर ब्लू कलर का गुंबद दिखाई दे रहा है, टोम दिखाई दे रही है। आप पेंटिंग को ध्यान से देखो, ब्लू कलर का टोम दिखाई दे रहा है। उसके साइड में टू, दो येलो कलर के और सबसे लास्ट में क्या है, दो ग्रीन कलर के। तो वही लिखा हुआ है, two green dark green colour tomes can also be seen on the left and right sides of the background. मतलब बैकग्राउंड के लेफ्ट और राइट साइड में क्या है, दो ग्रीन कलर के हैं और बीच में क्या दिखाया हुआ है, एक ब्लू कलर का। आप और भी कलर डिस्क्राइब कर सकते हो।
और आप लिख सकते हो कि calligraphy is shown in this painting. इस पेंटिंग में क्योंकि ज्यादा ग्रीनरी के बारे में हम लिख नहीं सकते तो कैलीग्राफी बहुत अच्छे से दिखाई गई है इस पेंटिंग में। अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग जिसका नाम है हजरत निजामुद्दीन आलिया एंड अमीर खुसरो। इसमें आपको दो जने दिखाए गए, एक तो है हजरत निजामुद्दीन आलिया और दूसरे अमीर खुसरो। इसका school है हैदराबाद school की ये पेंटिंग है। पिछली पेंटिंग हमारी कौन सी थी? अहमदनगर की। तो अब हम देखते हैं description. This is the painting Hazrat, in this painting मतलब Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro are sitting on a roof. दिखाया गया कि एक छत पे कौन बैठे हुए हैं? हजरत निजामुद्दीन आलिया और Amir Khusro. Both are wearing Muslim dresses. दोनों ने जो कपड़े पा रखे हैं वो कैसे हैं? मुस्लिम ड्रेस है। Amir Khusro has a red colour musical instrument in her in his hand. Amir Khusro है, अगर आप ध्यान से देखो लेफ्ट साइड वाले कौन है? अमीर खुसरो। उन्होंने क्या डाल रखी है? एक रेड कलर, क्या ले रखा है हाथ में? रेड कलर का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट लिया हुआ है। आगे देखते हैं, Amir Khusro dresses of brown and green colour decorated with embroidery. Embroidery की गई है उनके कपड़ों पे और कौन से कलर की है उसकी ड्रेस? ब्राउन और ग्रीन कलर की उनकी ड्रेस है। अब हम देखते हैं हजरत निजामुद्दीन आलिया के लिए। Same way Hazrat Nizamuddin Auliya shown with green dress. उसी तरह से हजरत निजामुद्दीन आलिया की भी ड्रेस क्या है? ग्रीन कलर की है। आगे देखते हैं, both have different types of turban on head. आपको ये लिखना है जरूर है, ये important पॉइंट है कि उनकी टर्बन है वो अलग अलग स्टाइल की है। अमीर खुसरो इज लाइक मुस्लिम, मतलब उनकी जो टर्बन है, उनकी जो अमीर खुसरो जी की टर्बन है वो किस तरह की है? मुस्लिम की तरह। लेकिन जो हजरत निजामुद्दीन आलिया की टर्बन है वो कैसी है? Is round with red and green colour. कैसी रेड एंड ग्रीन कलर देखते हैं। Hazrat head has a yellow colour ring at the back with orange rays. देखते हैं हजरत निजामुद्दीन आलिया की अगर आप पेंटिंग में देखो तो उनकी टर्बन किस कलर की है? ग्रीन, मतलब राउंड टर्बन है उसकी, और उसके ऊपर क्या है? एक येलो कलर की रिंग बनी हुई है जिसमें से ऑरेंज कलर की रेज निकल रही है। तो ये एक important लाइन है कि येलो कलर की रिंग बनी हुई है और उसके ऊपर से ऑरेंज कलर की रेज निकल रही है। तो ये हमें शो किया गया है पेंटिंग में। आगे देखते हैं, a big white beard of Hazrat and Amir Khusro beard is black. मतलब जो अमीर खुसरो है, हजरत है, सॉरी, जो हजरत निजामुद्दीन आलिया है उनकी बर्ड तो किसकी तरह है? व्हाइट कलर की है, लेकिन अमीर खुसरो की बर्ड किसकी है? ब्लैक कलर की है। आगे देखते हैं, greenery shown in this painting. इस पेंटिंग में क्या दिखाई गई है आपको? ग्रीनरी दिखाई गई है। Background is of light and dark blue colour. तो जो पेंटिंग का बैकग्राउंड आप देखोगे तो बहुत ज्यादा लाइट है और डार्क ब्लू कलर का भी है। तो ये है हमारी आज की लास्ट पेंटिंग जिसका नाम है चांद बीबी प्लेइंग पोलो। देखते हैं इस पेंटिंग को। इसके सब school है आपका गोलकोंडा। तो ये है आपका सब school. अब देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। In this painting Chand Bibi and her companions are shown playing polo against a green background. मतलब इस पेंटिंग में एक तो आपको याद रखना ग्रीन कलर का बैकग्राउंड दिखाया गया। पेंटिंग को देखो आपको पता चलेगा ग्रीन कलर का बैकग्राउंड दिखाया गया। आगे देखते हैं कि उस पेंटिंग में दिखाया गया कि एक चांद बेबी है और उनके कंपेनियंस है, मतलब उनके साथी हैं कुछ जो क्या कर रहे हैं, उनके साथ पोलो खेल रहे हैं। आगे देखते हैं, the princesses are mounted on beautifully decorated horses of white, black, dark brown and pale yellow colours. मतलब जो प्रिंसेसेस हैं बहुत ज्यादा डेकोरेटेड हॉर्सेस के ऊपर बैठी हुई हैं और हॉर्सेस के कलर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है। आप ये भी लिख सकते हो फिर डिफरेंट कलर जो हॉर्सेज हैं, आपको अगर कलर याद नहीं रखने नहीं तो आप लिख सकते हो व्हाइट कलर के हॉर्स है, ब्लैक कलर के हॉर्स है, डार्क ब्राउन कलर के हैं और पेल येलो कलर के हॉर्सेस दिखाए गए हैं। आगे देखते हैं, beautiful dresses and jewellery is shown in the painting. Painting में क्या ब्यूटीफुल ड्रेसेस दिखाई गई हैं उनकी और ज्वेलरी भी बहुत अच्छी दिखाई गई है। ज्यादातर कौन सी ज्वेलरी दिखाई गई है, पर्ल ज्वेलरी दिखाई गई है। In the foreground silvery grey lotus lake with aquatic birds is shown. अगर आप सबसे आगे देखो पेंटिंग में एक लेक दिखाई गई है, लोटस लेक दिखाई गई है with aquatic birds is shown. आगे देखते हैं, Chand Bibi is riding on a white horse. और जो चांद बीबी है वो कौन से घोड़े पे बैठी हुई है, व्हाइट वाले हॉर्स पे बैठी हुई है। आगे देखते हैं, one lady standing in the middle of the painting directing the game. एक लेडी है वो पेंटिंग के कहाँ पे खड़ी है, मिडल में खड़ी है सबसे, वो वो गेम को डायरेक्ट कर रही है, मतलब बता रही है कि कैसे खेलना है कैसे, वो सिर्फ डायरेक्ट कर रही है। आगे देखते हैं, her hands are extended sideways, उसके हाथों से ये पता चल रहा है और उसके हाथ क्या दोनों तरफ फैले हुए हैं। आगे देखते हैं, the ball is in white colour. Ball कौन से कलर की है हमारी, व्हाइट कलर की है। अब आपको वही लाइन यूज करनी है, red blue green yellow colour combination painting में दिखाया गया। और अगर आप बैकग्राउंड में देखो पेंटिंग के, in the background rocks, hills, huts दिखाई गई हैं। अब आगे ये भी आपको जरूर लिखना है कि this painting is very beautiful. तो मैं होप करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम बंगाल स्कूल का ओरिजिन एंड डेवलपमेंट पढ़ेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.